Bollywood के खूंखार खलनायक से लेकर Munna Bhai MBBS तक के किरदार को बखूबी निभाकर इन्होंने करोड़ों फैंस के दिलों पर राज किया है। जी हाँ, आपका अंदाजा बिल्कुल सही है। हम बात कर रहे हैं actor Sanjay Dutt की, जो कभी अपने अच्छे व्यवहार के चलते तो कभी कंट्रोवर्सीज के चलते Bollywood में सुर्खियों में बने ही रहते हैं। पर इसके बाद भी इन्होंने दर्शकों का एंटरटेनमेंट करने का काम हमेशा से ही बखूबी निभाया है, इसलिए आज उन्हें हर कोई जानता है। वहीं आप भी इनके बारे में तो सब जानते ही हैं, पर क्या आप इनकी पत्नी और बेटी के बारे में जानते हैं कि वो कौन है, क्या करती हैं और कैसी दिखती हैं? अगर आप भी उनसे रूबरू होना चाहते हैं तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक। वहीं आपके फेवरेट संजू बाबा के लिए एक लाइक तो बनता है। Bollywood के दिग्गज अभिनेता Sanjay Dutt का जन्म उनतीस जुलाई उन्नीस सौ चौवन को मुंबई में हुआ। इन्होंने अपने शुरुआती पढ़ाई Lawrence School Sanawar से की और बाद में मुंबई यूनिवर्सिटी से अपनी ग्रेजुएशन पूरी की। वहीं इनके अभिनय करियर की बात करें तो इंडस्ट्री में Sanjay Dutt ही एक ऐसे actor हैं जो कि हमेशा अपनी लाइफ में सबसे ज्यादा कंट्रोवर्सीज का शिकार होते हैं। इसके बावजूद इन्होंने इंडस्ट्री में एक अच्छी और अलग पहचान बनाई है। बता दें कि इन्होंने साल उन्नीस सौ इक्यासी में फिल्म रॉकी में एक मुख्य अभिनेता के तौर पर काम किया और अपने करियर की शुरुआत की। इस फिल्म में इन्होंने अपने किरदार को काफी अच्छे से निभाया था और लोगों से तारीफें भी हासिल की। इनके इसी अच्छे प्रदर्शन को देखकर कई और निर्माताओं ने इन्हें अपनी फिल्मों में काम करने के ऑफर्स दिए और इन्होंने एक के बाद एक कई फिल्मों में काम किया, जिनमें जॉनी I love you, Vidhata, Zameen Aasmaan, Jaan Ki Baazi, Inaam दस हजार और साजन जैसी कई हिट फिल्में शामिल हैं। वर्तमान में ये बहुत जल्द अपनी अपकमिंग फिल्म KGF 2 में एक विलन के रोल में नजर आने वाले हैं। लेकिन अगर बात करें इनकी पत्नी के बारे में तो इनकी पत्नी का असली नाम दिलनवाज शेख और आज ये मान्यता दत्त के नाम से जानी जाती हैं। इनका जन्म 22 जुलाई उन्नीस सौ अठहत्तर को मुंबई में हुआ था। वहीं मान्यता एक पूर्व अभिनेत्री रही हैं। वहीं मान्यता एक पूर्व अभिनेत्री रही और वर्तमान में एक जूनियर आर्टिस्ट के तौर पर भी जानी जाती हैं। वहीं इनकी मुलाकात की बात करें तो इन दोनों की पहली मुलाकात साल दो हज़ार छह के आसपास हुई थी, जहां वो दो हज़ार दो में अपनी दूसरी पत्नी रिया पिल्लई से अलग हो गए थे और पहली नजर में ही ये मान्यता को अपना दिल दे बैठे। बता दें कि मान्यता की परवरिश दुबई में हुई है। वहीं ये एक एक्ट्रेस बनना चाहती थीं तो ये मुंबई आ गईं और इन्होंने अपना नाम सारा खान कर लिया, जिसके बाद साल दो हज़ार दो में B grade film lover like us से अपने करियर की शुरुआत की और उसके बाद प्रकाश झा के फिल्म गंगा जल में इन्होंने अल्हड़ मस्त जवानी गाने पर आइटम नंबर किया था और इसी दौरान ही मान्यता और Sanjay Dutt की पहली मुलाकात हुई थी, जहां Sanjay Dutt का दिल इन पर आ गया था। और सात फरवरी दो हज़ार आठ को संजय ने अपने से करीब इक्कीस साल छोटी मान्यता से शादी रचा ली।
लेकिन अगर बात करें इस दमदार अभिनेता की बेटी के बारे में तो आपको बता दें कि इनकी दो बेटियां हैं जिनका नाम त्रिशाला और इकरा दत्त है। इनकी बड़ी बेटी त्रिशाला की बात करें तो यह इनकी पहली पत्नी ऋचा शर्मा की बेटी हैं, जिनसे इन्होंने साल उन्नीस सौ सतासी में शादी की थी और शादी के एक साल बाद उन्नीस सौ अट्ठासी में त्रिशाला का जन्म मुंबई में हुआ। पर इन्होंने अपनी सारी पढ़ाई न्यूयॉर्क से ही की है। क्रिमिनल लॉ में अपनी ग्रेजुएशन पूरी करने के साथ ही साइकोलॉजी में मास्टर्स की डिग्री हासिल की। वर्तमान में ये एक साइकोथेरेपिस्ट के रूप में काम कर रही हैं। वहीं इसके साथ ही न्यूयॉर्क की एक संस्था ड्रीम ट्रेसेस हेयर एक्सटेंशन के फाउंडर भी हैं। लेकिन अगर बात करें इनकी खूबसूरती की तो वो खूबसूरती के मामले में किसी अभिनेत्री से कम नहीं लगती और दिखने में काफी स्टाइलिश हैं, जैसे कि आप इनकी तस्वीरों में भी देख सकते हैं। अब बात करते हैं इनकी छोटी बेटी इकरा की, जो इनकी तीसरी पत्नी मान्यता दत्त की बेटी हैं, जिनसे इन्होंने साल 2008 में शादी की और शादी के दो साल बाद इनके घर दो जुड़वा बच्चों ने जन्म लिया, जिनमें बेटे का नाम सहारन और बेटी का नाम इकरा रखा गया। वर्तमान में इकरा नौ साल की हैं और धीरू भाई अंबानी स्कूल से अपनी पढ़ाई कर रही हैं। वहीं इकरा दिखने में बेहद खूबसूरत हैं। वैसे तो ये नौ साल की हैं, पर अभी से ही ये अपनी खूबसूरती से लोगों को अपना दीवाना बना देती हैं, जैसा कि आप इनकी तस्वीरों में भी देख सकते हैं। वेल, आपको Sanjay Dutt की इस प्यारे से परिवार के बारे में जानकारी कैसी लगी, आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर, और साथ ही ऐसी बेहतरीन खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।